bhagalpur के एक निजी क्लिनिक में एक ऐसी घटना सामने आई जिसे जानकर आप दंग हो जाएंगे। सीआईएसएफ का एक जवान अपनी ससुराल से पत्नी को दुरागमन की विदाई कराकर अपने घर पहुंचा। दोनों पति पत्नी जोड़ा काफी खुश थे। सीआईएसएफ जवान के पैर रंगे हुए थे और पत्नी की अभी हाथों की मेहंदी भी नहीं उतरी थी, लेकिन इस खुशी पर किसी का ग्रहण लग गया और देखते ही देखते इस खुशी को किसी की काली नजर सी लग गई। सीआईएसएफ जवान को आरोपी ने गोली मारकर बुरी तरह जख्मी कर दिया। पूरी घटना किसी फिल्मी ट्रेजेडी से कम नहीं है।
शाम में जो है मारपीट हुआ। मारपीट होने के बाद हम सब जब गए अस्पताल जाने के बाद जो है पट्टी उट्टी करवाए, थाना गए।
पहले थाना में गए हैं
थाना से जो है ना ये पुलिस सब बोला कि जाओ तुम पहले जो है डॉक्टर के पास जाओ। डॉक्टर के पास जाने के बाद जो है पट्टी उट्टी करवाए। करवाने के बाद जो है वहाँ पर जो है ना ये आलोक कुमार जो कि गोपालपुर थाना का चौकीदार है, वो
आर उर्फ संतोष कुमार
उर्फ संतोष कुमार, वो मुख्य ये पुलिस के सामने में जो है ना वो धमकी दिया कि आज चलो तुम्हारा जो है ना मर्डर होगा। फिर जाके 1:30-2 बजे रात में जब हम सब घर आए तो तीन चार गोली फायरिंग हुआ।
आरो बबिया देवी बबिया के
उसमें से जो कि एक गोली लगा मेरे भाई को।
और
क्या नाम है भाई का?
भाई का नाम है बालकृष्ण कुमार।
बालकृष्ण
कौन कौन मारा है?
कहीं थाना वाला जे कहलिए सातम आवे ला।
हाँ, मारा है ये
कौन कौन मारा है?
8-10 ठो छलै, ई 4-5 गो छलै सर।
चार
CID में लए
गोली कौन मारा है?
गोली मारा है।
बोले बबिया देवी आ बबिया संतोष कुमार, संतोष कुमार, अमर कुमार, उसको
गोली मारा है थाना का चौकीदार आलोक कुमार और अमर कुमार और छोटू कुमार उर्फ राकेश कुमार और
लालटोस
बॉबी।
बॉबी कुमार। और
लालतोष कुमार
क्या कारण गोली मारने का?
कारण कुछ नहीं, शाम में जब मेरे शाम में जब मेरे भाई गौना से जब लौटे वहाँ ससुराल से आने के बाद जो है सामान वामान लादा गया था तो द्वार पर लगाया, रोड पर, रोड के किनारे ही मेरा घर था।
आ रहे हैं सर, जा रहे हैं घर।
तो वहाँ पर जब सामान वामान उतारने लगा तो वहाँ पर जो है वो बोलने लगा कि तुम इस जगह बाइक गाड़ी क्यों लगाए, यहाँ से हटाओ। तो उस जगह बकवास होने लगा। फिर जाके उधर से जो है ना रड उड लेके निकाल के जो है ना मारने लगा। तो हम दोनों भाई को जो है ना मारने लगा। भाई को मार रहा था तो हम नीचे आए तो हमको भी मारने लगा। तो भैया यहाँ पर नहीं थे। भैया आने के बाद जो है हम सबको जो है ना अस्पताल लेके गए। फिर जाके वहाँ से पहले थाना गए।
पहले थाना गए,
थाना में जाने के बाद कोई सुनवाई नहीं किया।
कोई सुनवाई नहीं किया थाना वाला।
गोपालपुर थाना मिला हुआ है आलोक कुमार।
यहाँ कौन थाना आया था?
यहाँ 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 आया था गोपालपुर थाना का।
क्या बोल रहा था?
गोपालपुर थाना का बोल रहा था कि
यहाँ बरारी थाना आया था ना?
नहीं, पहले गोपालपुर थाना आया।
नहीं, गोपाल
क्या बोला?
वो बना के अथी जख्म हुआ है, जख्म हुआ है,
गोपालपुर थाना बोला, एप्लीकेशन लिखा, और जो कि गोली लगा हुआ है, गोली लगा हुआ है और बोल रहा है कि ये जख्मी है।
दस्तखत करो
जख्मी कैसे हो सकता है?
मारपीट लिखा है, मारपीट।
हाँ, मारपीट में भी जख्मी होता है।
लाठियों से।
दुश्मनी है
जमीन जायदाद का बहुत पुराना दुश्मनी है उसका है, अभी कोई चर्चा नहीं है अभी।
अभी कोई चर्चा नहीं है सर जमीन।
दरअसल छुट्टी में घर आए सीआईएसएफ के जवान बालकृष्ण कुमार को गोपालपुर थाना के चौकीदार ने गोली मारकर जख्मी कर दिया। गोली जवान के जबड़े में लगी है। घटना गोपालपुर थाना क्षेत्र के गोसाई गांव की है। जवान पत्नी का गौना कराकर मोटरसाइकिल से घर लौटा था, तभी गांव के ही चौकीदार ने जवान पर गोली चला दी। गोली लगने के बाद जवान वहीं पर गिर गए। घटना के बाद चौकीदार मौके से फरार हो गया। जख्मी जवान को देर रात इलाज के लिए मायागंज अस्पताल ले जाया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद डॉक्टरों ने कहा कि जबड़े में गोली लगी है। यह सुनकर परिजन मरीज को लेकर एक निजी अस्पताल ले गए, जहां उसके जबड़े से ऑपरेशन कर गोली निकाली गई। हालांकि जवान की हालत अब भी गंभीर बनी हुई है। सीआईएसएफ के जवान बालकृष्ण कुमार के भाई संजीव कुमार ने बताया कि घटना के बाद निजी नर्सिंग होम में गोपालपुर थाने की पुलिस पहुंची और हम लोगों की ओर से दिए गए आवेदन को बदलने के लिए दबाव बनाने लगी, जबकि आवेदन में गोपालपुर थाना पुलिस ने सिर्फ घायल शब्द का प्रयोग किया है, उन्होंने गोली से घायल शब्द को लिखा ही नहीं है। साथ ही बरारी थाने का प्राइवेट ड्राइवर भी पत्रकार बनकर फर्जी रूप से निजी नर्सिंग होम पहुंचा और हम लोगों को डराना धमकाना शुरू कर दिया। गोपालपुर पुलिस को बरारी पुलिस सहयोग कर रही है। हम लोगों के हाथ से पर्ची छीनकर जला देना, मोबाइल से वीडियो बनाने का पुलिस का विरोध करना, यह सभी कहीं से सही नहीं है। वहीं घायल जवान के भाई संजीव कुमार ने बताया कि हमारे भाई को गोपालपुर थाना के चौकीदार आलोक कुमार उर्फ संतोष कुमार, अमन कुमार, छोटू उर्फ राकेश बॉबी आदि ने मिलकर हम लोगों के साथ मिलकर षड्यंत्र करने की कोशिश की है। बीच बचाव में जाने पर मुझे भी बुरी तरह से लाठी डंडे से घायल कर दिया।
मारो मारो फौजी है, मारो
मारिए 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 बोले मारिए जब
ना देंगे लिखने के लिए।
आप उस प्रकार से नहीं देंगे, नहीं देंगे कैसे?
ना देंगे। हटो था, हटो था। मारो कैसे मारिएगा, मारो कैसे मारिएगा, मारो कैसे मारिएगा।
आप मारिए तो, मारिए तो, मारिए मारिए, क्या समझते हैं?
समझते हैं, समझते हैं। वीडियो बना था, वीडियो बना, वीडियो बना, वीडियो बना, वीडियो बना।
देखिए मिला हुआ है। है देख चटनी।
जो तुम लोग सुनो, उसमें उसमें देखो, पहले सुनो, उसमें देखो
वही आवेदन है, वही आवेदन है,
रुकिए, इसका वीडियो बनाइए।
क्या लिखा हुआ है, ये देखो यार, पागल वाला काम करते हो,
टेंशन मत लो, टेंशन मत लो, रुको।
वही सलाह है,
एकदम हद कर देते हो तुम लोग।
वही कागज लेकर के आया है।
तुम्हारा केस कैसे होगा, हमको ही समझ में नहीं आ रहा है केस कैसे होगा।
वही लेता है। अच्छा केस सर हम लोग अपना
अच्छा एक बात बोलते हैं भैया, हम नहीं देंगे, हम
ये लोग पेपर छीन के सर फाड़ दिया आपसे पूरा। और हम ही लोग
आपका।
वहीं मामले पर नौगछिया के एसपी सुशांत कुमार सरोज ने कहा कि हमें सूचना मिली है कि गोलीबारी गोपालपुर थाना अंतर्गत हुई है। थानेदार से मेरी बात हुई है। अब तक पीड़ित के परिवार की ओर से आवेदन लिखकर नहीं दिया गया है। उनके जो परिजन है उनसे मेरी बात हुई है। हमने आवेदन देने की बात कही है। जैसे ही आवेदन आता है मैं इस पर जांच टीम बैठाऊंगा और जिनके खिलाफ साक्ष्य मिलेगा उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की प्रक्रिया करूंगा, चाहे वो पुलिस के लोग ही क्यों न हो।
नहीं सर।
हमें भी सुनने में आया है, हमें भी आप लोगों के माध्यम से सुनने में आया कि गोलीबारी हुई है। थानेदार से मेरी बात हुई है, अब तक थाना वो लिख के नहीं दे रहा है। उसके परिजन थे, उससे हमारी कल बात हुई थी। हमने कहा आप लिख के दीजिए, जिनके खिलाफ लिख के देना आप खिलाफ लिख के दीजिए, पर्याप्त उसकी जांच होगी, जिनके खिलाफ साक्ष्य मिलेगा उसे हम जेल भेजेंगे, चाहे वो कोई क्यों नहीं, चाहे पुलिस का आदमी क्यों नहीं, जेल भेजेंगे साक्ष्य मिलने पर।
सर, इसमें bhagalpur का एक आरोपी है बना, उसका दलाल का थाना का, उसमें कभी नाम आ रहा है।
है लिख के तो दे, अभी सारी बातें हवाई में हवा हवाई हो रही है।
हम्म।
गोलीबारी तो लिख के क्यों नहीं दे रहे हैं वो?
हम्म।
क्या परेशानी है? हमसे उनकी बात हो चुकी है, लिख के नहीं दे रहे, लिख के देंगे हम केस करेंगे।
और इसका स्थिति क्या कैसा है?
स्थिति ठीक है, हमारी बात हुई है, स्थिति ठीक है, खतरा से बाहर है, गोली निकाल दी गई।
और कुछ उसके बारे में सर?
जैसे आवेदन देंगे हम केस करेंगे, साक्ष्य के आलोक में कोई हो, चौकीदार ही क्यों नहीं हो, उसे जेल भेजेंगे, छोड़ेंगे नहीं।
बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरंत नहीं रोता है, रोने में देर हो जाता है। ऐसे में बच्चा क्षतिग्रस्त हो जाता है और उसके बचने की संभावना कम हो जाती है, और यदि बचा तो भविष्य में उसमें विकलांगता की समस्या आती है, जिसे सीपी कहते हैं, जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और ज़िंदगी भर बच्चा विकलांगता से जूझ सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थेरेपी का सहारा लिया जाता है। जन्म से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थेरेपी दिया जाए तो उससे उसका सीपी की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार झारखंड में आपके शहर के स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में यह मशीन उपलब्ध है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में विलम्ब हो गया तो आप स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में जरूर संपर्क करें।
bhagalpur के नौगछिया पुलिस जिला पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने यहां मिनी गन फैक्ट्री का उद्भेदन किया है। दरअसल एसपी को सूचना मिली कि खरी के सुरहा गांव निवासी दिनेश शर्मा के घर पर हथियार बनाया जा रहा है। सूचना के बाद डीएसपी के नेतृत्व में खरीक थाना और बिहपुर थाना पुलिस ने संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए मिनी गन फैक्ट्री का खुलासा करते हुए अर्धनिर्मित हथियार समेत हथियार बनाने के कई बड़े मशीन व लेथ मशीन को बरामद किया है। इसके साथ ही पुलिस ने हथियार निर्माण में लगे 5 अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार अपराधियों में मुंगेर का मोहम्मद साबिर, मोहम्मद यूसुफ, मोहम्मद सहनसा, मोहम्मद अब्दुल्ला व बिहपुर का मोहम्मद इम्तियाज शामिल है। एसपी सुशांत सरोज ने प्रेस वार्ता करते हुए बताया कि मिनी गन फैक्ट्री के संचालन की कल जानकारी मिली, जिसके बाद कार्रवाई की गई। दिनेश शर्मा के घर पर हथियार बनाया जा रहा था। मुंगेर के अपराधी शामिल थे। 5 अपराधियों की गिरफ्तारी हुई है। हथियार कहां भेजा जा रहा था, इसको लेकर पूछताछ की जा रही है। जो जो इसमें शामिल होंगे सबों पर कार्रवाई की जाएगी।
कल जानकारी मिली थी कि सुरहा गांव में ये दिनेश शर्मा है। दिनेश शर्मा के घर पे अवैध मीट फैक्ट्री चल रहा है, वहाँ हथियार बनाया जा रहा है। जानकारी मिलते ही तत्क्षण SDPO साहब नेतृत्व में टीम गठन किया गया। इस टीम में सर्किल इंस्पेक्टर विनय शामिल थे और थाना प्रभारी खरीक सूबेदार पासवान और अन्य पदाधिकारी भी, सिपाही चौकीदार भी शामिल इसमें था टीम में। और जाके लोगों ने रेड किया। रेड कर के क्रम में वहाँ से 5 गिरफ्तारी हुई। दिनेश शर्मा के घर पर ये निर्माण हो रहा था, जो पर देख रहे हैं, पूरा नहीं देख रहे हैं, वो भागने में सफल रहा, लेकिन वह 5 ही गिरफ्तारी होती है। मोहम्मद साबिर है, मोहम्मद यूसुफ, मोहम्मद शाहनशाह, मोहम्मद अब्दुल्ला, ये चारों आपके मुंगेर के हैं और 5 इम्तियाज है वो आपका बीहपुर का है। और इसके पीछे मास्टर माइंड है, जिसका फैक्ट्री है, वो है अरशद। अरशद वो मुंगेर का वो भी है, वही ये फैक्ट्री यहाँ पर लगाया था। और जो भी ये जो रॉ मटेरियल है, जो भी अब लोहे देख रहे हैं, जो भी ये मटेरियल है, उसका काम था यहाँ पर पहुँचा देना। और यहाँ पर जो 4-5 लोग थे, कोई लेथ मशीन पे था, कोई ड्रिल पे था, वो लोग करता था। इसमें से एक मोहम्मद साबिर, बस ये ना साबिर नहीं, ये आपका फतवा में भी नहीं थाना में पकड़ाया था। हम इस केस में हम 15 दिन में चार्जशीट करवाएंगे। सामने बैठे हुए SDPO साहब हैं, इनको मेरा निर्देश भी है। और इस कांड का IO या तो थाना प्रभारी स्वयं रहेंगे, यदि कांड के वो वादी हैं, दूसरा कोई अच्छे पदाधिकारी IO बनाया जाएगा। 15 दिन में हर हाल में चार्जशीट सबमिट करेंगे और हम लोग 1 महीने के अंदर SPD trial चलवा करके सजा दिलवाएंगे। हमारी कोशिश होगी यहाँ से जेल से बेल पर नहीं छूटे, ताकि फिर से कहीं ये फैक्ट्री ना चलाइए। ये दूसरा ये केस है, इसके पहले भी बीते वर्ष 21 या 22 में भी एक फैक्ट्री पकड़ा था, थाने पर आया था। ये अफसोस की बात है, जहाँ के यूथ को अपने पढ़ाई और रोजगार के बारे में सोचना था, वहाँ की यूथ ये अवैध फैक्ट्री में लगी हुई है। ये अफसोस की बात है। पूछिए,
सर, कितने दिनों से अपने इलाके में ये काम?
इसका कहना है कि झूठ बोल रहा है, क्या बोल रहा है कि मैं कुछ दिन पहले आया हूँ, लेकिन 3-4 माह से कम ये नहीं था, लेकिन काम पहले से चल रहा है। जानकारी हम लोग को मिला, जानकारी मिलते उन्होंने कार्रवाई किया और जितना रिकवरी है वो आपके सामने है। एक लोडेड देसी कट्टा भी ये देखिए ना, पिस्टल बरामद था, लोडेड था आपका, कारतूस 2 आपका है वहाँ पर है, और निर्मित देसी पिस्टल बॉडी ये 20 पीस है, ये 20 पीस है। स्लाइडर आपका 19 पीस है। पिस्टल का बैरल, ये आपका बैरल जो है आपका 11 पीस है।
वगैरह बहुत सारा पूरा ड्रिल मशीन आप देख रहे हैं, पूरा सेट देख लीजिए। तो भारी ये पैमाने पे इसका निर्माण होने के बाद जो अरशद था मुंगेर का मेन जो मास्टरमाइंड है, हमारी बात हुई भी है एसपी मुंगेर साहब से, उसने रिक्वेस्ट किया है, वहाँ भी रेड हुआ है, बहुत जल्द उसे भी गिरफ्तार हम लोग कर लेंगे। उसका काम था कि पूरा यहाँ पे रॉ मटेरियल देना, बनने के बाद फिर वो कलेक्ट करके मुंगेर ले जाया करता था, वहाँ से फिर वो सेल करता था। इन लोगों को मजदूरी मिलता था प्रत्येक इस पे, जैसे ये बनाएगा तो इस पे उसको 200 रुपये मजदूरी मिलेगा।
bhagalpur जिला निबंधन कार्यालय पिछली बार 200 करोड़ रुपए की रेवेन्यू रजिस्ट्री और अन्य माध्यमों से प्राप्त किया था। इस बार 240 करोड़ रुपए रेवेन्यू का टारगेट है, जिसे जल्द पूरा कर लिया जाएगा। साथ ही कई मूलभूत सुविधाएं भी निबंधन कार्यालय विभाग में मुहैया कराई जाएगी, चाहे वह कार्यालय के मेंटेनेंस की बात हो या फिर सीसीटीवी कैमरे की। सबों पर जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने अपनी निगाह डाली। जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने bhagalpur जिला निबंधन कार्यालय का औचक निरीक्षण किया और विभाग के दिशा निर्देश के आदेशानुसार विभाग में कार्य चल रहा या नहीं, इस पर भी उन्होंने कई बारीकियां देखी। जिलाधिकारी ने औचक निरीक्षण करने के बाद कहा कि जो भी यहां कमियां हैं उसे जल्द पूरा कर लिया जाएगा और बिचौलिया को कोई दबाव न रहे, इसके लिए इसकी मॉनिटरिंग सीसीटीवी कैमरे से की जाएगी। साथ उन्होंने जिला अवर निबंधन सह विशेष विभाग पदाधिकारी पंकज कुमार बसाक से कई बिंदुओं पर वार्ता की और विभाग को मजबूती प्रदान करने के लिए कई दिशा निर्देश भी दिए। उन्होंने कहा जहां भी कमी दिख रही है उसे जल्द सुधार किया जाएगा और सुरक्षा और मॉनिटरिंग के मद्देनजर कई जगह सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे ताकि किसी तरह की परेशानी लोगों को न हो।
तो जो यहाँ कार्य का कामकाज चल रहा है, जो विभाग का दिशा निर्देश है, उसका अनुपालन किस तरीके से किया जा रहा है, और आप लोग जान भी रहे हैं कि काफ़ी अच्छा रेवेन्यू कलेक्शन जो है यहाँ होता है इस रजिस्ट्री ऑफिस से। पिछले वित्तीय वर्ष में लगभग 200 करोड़ के आसपास जो है रजिस्ट्री से और विभिन्न अन्य माध्यमों से शुल्क प्राप्त हुआ था, रेवेन्यू सरकार को गया था। इस साल का भी जो लक्ष्य है 240 करोड़ का, वो भी प्राप्त करने के लिए पूरा प्रयास किया जा रहा है। साथ ही जो भी आवेदक आ रहे हैं, विभिन्न पक्षकार आ रहे हैं, उनको किसी तरह की समस्या नहीं हो, वो भी हम लोग उसका भी ख्याल रख रहे हैं। तो और जहाँ जो कमी पाई जा रही है उसमें भी सुधार के लिए डीएसआर को निर्देश दिया गया है। कुछ और सीसीटीवी कैमरे जो हम लोगों का जो होल्डिंग स्टॉक होल्डिंग वाला जो ऑफिस खुला हुआ है जहाँ चालान कटता है, वहाँ और कैमरे लगाने के लिए बोला गया है, ताकि किसी तरह के बिचौलिया का या किसी तरह का अन्य कोई व्यक्ति जो अनावश्यक दबाव बनाता है।
bhagalpur जिला के मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र के दो पक्षों के बीच जमीन विवाद को लेकर जमकर मारपीट हुई। साथ ही गोलीबारी की भी बात सामने आई है। मारपीट में दोनों पक्षों के एक एक व्यक्ति घायल है। बताया जा रहा है कि रास्ते को लेकर यह विवाद काफी लंबे समय से चल रहा है। इसी क्रम में जब आज सुबह एक पक्ष के लोग घर की तरफ जा रहे थे, तभी दूसरे पक्ष के लोगों ने गाली गलौज करना शुरू कर दिया, जिससे विवाद बढ़ गया। इन दो गुटों में जमीन विवाद के क्रम में गोलीबारी की भी सूचना सामने आई है, जहां एक खोखा भी बरामद हुआ है। घायल महिला बबीता देवी ने बताया कि गोपी यादव ने पहले गाली गलौज शुरू किया, फिर हवाई फायरिंग करना शुरू कर दिया। वहीं गोपी यादव ने बताया कि जमीन विवाद को लेकर अक्सर ये लोग हम लोगों के साथ मारपीट करते हैं और गोली मैं नहीं उन लोगों ने चलाया है। हालांकि दोनों पक्ष से एक एक व्यक्ति घायल है। घटना की सूचना मिलते ही तकरीबन एक घंटे के बाद मौके पर मधुसूदनपुर थाने की पुलिस पहुंची और दोनों पक्षों को समझा बुझाकर मामले को शांत कराया। इधर दोनों पक्ष के घायल व्यक्ति को मधुसूदनपुर पुलिस के द्वारा नाथनगर रेफरल अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है।
हम टहलने गए, उधर से ठकुरबाड़ी इधर से टहल के आ रहे थे, रोड पर गाली दिया तो हम नहीं कुछ बोले। तो मेरी बड़ी गोतनी बोली कि जय दिन आवे छे एक परझा मारे छे, रोज बोलता था। हम लोग घर में नहीं बोलते थे कि जेंट्स सब उलझ जाएगा। आज हम जैसे मेरी गोतनी बोली ना, हम बोले कि बोलने दीजिए, ये ऐसे बोलता है। तो ये क्या बोले, रे बुढ़चोदी छिनार तोरा के लिए, और बुढ़चोदी उरे भाषा बोलने लगा। तो मेरा भैंसुर सब वहीं पर बैठा था, सब बोलने लगा। तो सब बोला, तो इसका छोटका भाई मंटू गया कि नहीं समझाए देवे, गाली दिया है लेकिन तोरा गलत फहमी हो गया, तोरा नहीं रोड पर के लिए, रोड पर कोई नहीं था, मंटू गाली दिया वो, हम फिर भी कुछ नहीं बोले हैं। हम अपने में बोले दोनों गोतनी की छोड़ दो दे गाड़ी। तो वो बोला कि अरे बुढ़चोदी छिनार गाली चाचिए मान छियन मंटू, एनो गाली कहना दिलखन, हम सब तोरो माय बहन जाए छन कहियो रे भाषा केकरो देखले तो नहीं चाची समझा देते। उसके बाद सब शांते हो गया। ये मोटरसाइकिल से जा रहा था, ये सब रोड पर था, गोली फायरिंग करते हुए ही आया यहाँ।
कौन गोली फायरिंग किया और कौन आपको गाली दिया है?
गोपी यादव।
अरे वो दुकान पर झगड़ा हुआ है बहुत दिन पहले। वो हमारा जमीन अथी एक हाथ बढ़ाया था, उसी लेकर के मैटर से झगड़ा हुआ था। तो हम अभी दुकान से आ रहे तो वो गरागरी करता है और अभी सामान गोली लेके हमको गोली चला दिया, दो गोली, तो हम भागे। उसके बाद रेड से मारा हमको।
कौन मारा?
गोरेलाल यादव और उसका बेटा अंकित यादव और अमन यादव।
आज क्या हुआ था?
आज सुबह हम आज दुकान आ रहे थे, हमारे ऊपर सब बापुत मिल के दौड़ गया मारने के लिए।
हैं? क्या चीज से हमला किया?
रड और लाठी से।
गोली फायरिंग हुआ?
हाँ, गोली लेके उसका बेटा था।
क्या राउंड गोली फायरिंग किया?
दो राउंड गोली फायरिंग किया है।
लगा भी किसी को?
नहीं लगा है अभी, हम भाग गए हैं।
पथराव भी हुआ था क्या?
हाँ, पत्थर हमारा एक दुकान में ईटा पत्थर चलाया है, उसे सब बापू सब गोतिया दौड़ गया था।
पुलिस आई थी?
पुलिस 112 के सामने हमको लाठी चला दिया, मार दिया।
अच्छा,
और पुलिस कुछ नहीं बोला, 112 बोला।
मधुसूदनपुर थाना पुलिस को फोन किया था आप लोग?
हाँ, नहीं उस टाइम तो नहीं गया।
क्या आया था?
bhagalpur के घोघा बाजार की रहने वाली पूनम देवी के साथ उसके भैंसुर और परिवार वाले ने मिलकर मारपीट की। मामला मोबाइल चोरी हो जाने को लेकर है। जब पूनम देवी ने अपने भैंसुर के परिवार वालों से मोबाइल चोरी होने के बारे में पूछताछ की तो इस पर आक्रोशित होकर उसके साथ मारपीट किया गया, जिसको लेकर पीड़िता न्याय की गुहार लगाने के लिए एसपी कार्यालय पहुंची। वहीं एसपी ने पीड़िता को उचित न्याय देने की बात कही है। बता दें कि पीड़िता के पति ने भी इसके साथ मारपीट करते हुए छोड़ देने की बात कही है। इस मामले को लेकर जब पीड़िता घोघा थाना केस दर्ज करने गई तो थाने में केस दर्ज नहीं लिया गया और उसे डांट डपट कर भगा दिया गया।
मेरे साथ मारपीट हुआ।
कौन मारा है?
अरविंद चौधरी,
कहाँ के वो?
घोघा बाजार।
किस लिए मारा है?
हमारा है, मेरा मोबाइल है तो 7,500 8 हज़ार का था। पूछिए मेरा मोबाइल लिए, इसीलिए आपने भी मारा है। प्रीति कुमारी भी मारा है, मौसम कुमारी, मौसम देवी भी मारी है।
ये सब कौन लगते हैं आपको?
मेरा भसुर का बेटी लगती है।
अच्छा
मोबाइल चोरी का इल्जाम लगा के
हाँ, मेरा तो मोबाइल घर से गायब हो गया है, 8,500 का।
अच्छा, उसी का शिकायत लेके उससे पूछे तब मारपीट करने लगे।
हाँ हाँ, उसी का शिकायत था।
थाना गए थे?
आप कहाँ से आए अभी?
घोघा थाना गए, घोघा थाना भी अभी बोला फिर जाने के लिए, किंतु जाते हैं मेरा कोई कार्रवाई नहीं होता है। आज बच्चा लेके हम आज साल भर से भटक रहे हैं।
अभी आप कहाँ आए हैं?
अब आए हम एसपी ऑफिस आए थे।
क्या नाम हुआ आपका?
सोनम देवी, घोघा बाजार से।
कहाँ से आए हैं?
bhagalpur के मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र के रहने वाले एक परिवार दबंग के डर से अपने ही घर में डर कर सहमे हुए हैं। मामला जमीन विवाद को लेकर है। पीड़ित परिवार अपने ही जमीन की जब घेराबंदी कर रहे थे तो गांव के दबंगों ने उनकी दीवार को असामाजिक तत्वों के साथ मिलकर तोड़ दिया और पीड़ित परिवार को उनके अपने ही घर से बेदखल करने की बात करते हुए उसके साथ गाली गलौज की। मामले को लेकर पीड़ित परिवार एसपी कार्यालय पहुंचकर न्याय की गुहार लगाई है।
घर में हम रहते हैं लेकिन बहुत डर के रहते हैं।
काहे डरती हैं?
उन लोग आके डराता है, धमकाता है, बोलता है गोली से उड़ा देंगे। बच्चे लोग को भी बोलता है ब्लैकमेल करेंगे।
इस मामले को लेकर
जमीन को लेकर।
जमीन आपकी है?
हाँ, हमारी जमीन है।
आपके पुश्तैनी जमीन है वो?
हाँ सर।
वो लोग कैसे अपराधी किस्म के लोग हैं क्या?
हाँ, अपराधी हैं।
खरीदे हैं?
वो लोग का क्या कहना है?
उन लोग का कहना है कि यहाँ से तुम लोग चले जाओ, नहीं तो मार देंगे।
आपके बाल बच्चे भी हैं?
हाँ सर, 2 बच्चे हैं।
आपके पति नहीं है?
नहीं है सर।
और परिवार में कोई?
परिवार वाले भी हैं।
पिताजी हैं, माँ तो गुजर गई सर, यही सब टेंशन की वजह से।
मतलब डर आए हुए हैं यहाँ आप?
हमको इंसाफ के लिए एसएसपी के पास आए हैं।
कैसा इंसाफ चाहिए आपको?
कैसा इंसाफ? हम मेरा घर और हम डर के रहते हैं, चैन से नहीं रह सकते हैं। आते जाते कुछ बोलते रहता है, घर से कैसे निकलेंगे इसका भय आता है। बस मेरे बाल बच्चे को लेकर, दो एक पोता और एक पोती है, उसको लेकर डर रहता है। तीन आदमी जो है ये बहुत बदमाश टाइप का है। सन्नी और क्या नाम है सत्य है
अजय,
कुंदन है, उसका असली नाम क्या है, सत्येंद्र लाल, सत्येंद्र बिहारी लाल।
अच्छा,
ये दोनों सारा काम यही लोग गलत करवाता है और हम लोगों को परेशान करता है। खामखा दीवार दे रहे थे, बदमाश ले आकर के उसको दीवार को गिरा दिया, धमकी दिया, बहुत कुछ किया। हम लोग परेशान हो गए, तब हुजूर के पास आए।
थाना गए थे?
हाँ, थाना कुछ नहीं सुना है,
कौन थाना?
मसूदनपुर थाना कोई कार्रवाई नहीं किया।
अच्छा, कोई कार्रवाई नहीं किया? क्या बोला थानेदार?
बोला ठीक है जाइए,
उसके बाद कभी गया नहीं?
गया नहीं।
पैसा का भी डिमांड किया था थाना वाला?
पैसा का डिमांड तो किया ही था सर,
कितना किया था
बोल दो सही सही है।
हाँ हाँ, जो वाजिब है बोलिए।
बोलिए ना।
10,000 रुपये का डिमांड किया
अच्छा, 10,000 रुपया मांगा था तब जाएंगे।
था। हाँ,
और उन्होंने मोटा पैसा दे दिया, इनका नहीं।
वो लोग मोटा जो भी सुनता था सब उसी का, हम लोगों को कुछ नहीं। 3 दिन तक केस नहीं लिया सर, दिन भर थाना में खड़ा रखे। चौथा दिन जब और सब अच्छे आदमी सबको बोले देखिए मेरा कल के लेना पड़ेगा, वहाँ जाइए आप बैठिए वहाँ जाकर। 3 दिन के बाद मेरा केस ही मेरा नहीं लेता था सर,
थाना से कोई तरह का मदद नहीं मिला आपको?
नहीं कोई मदद नहीं हुआ।
आज कहाँ आए हैं आप?
हम एसएसपी के यहाँ आए हैं सर, गुहार लगाने के लिए आए हैं कि मेरा इंसाफ दीजिए उनको।
ऐसे क्या बोले एसएसपी साहब?
एसपी का बोले कि सर देखिए मेरे साथ अन्याय हो रहा है, मेरा घर है और हम ही डर डर के रहते हैं। मेरा दीवार तोड़ दिया गुंडा मंगवा करके सन्नी और सत्येंद्र बिहारी लाल।
एसएसपी साहब आपको क्या आश्वासन दिए?
हाँ दिया, जाइए आपके साथ न्याय होगा, हम।